श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा मन का कारक है। हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है। इस वजह से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है। तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहा है। दोस्तों, ये दिन आपको मिले जुले फल प्रतिपादित करेगा। ये दिन बुरा तो बिल्कुल भी नहीं रहेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं कहा जा सकता। फिर भी अच्छे सहयोग होने के कारण ये दिन आपके लिए शुभ ही रहेगा। इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में तीसरे भाव में रहेंगे, थर्ड हाउस में रहेंगे और वहां से भाग्य स्थान पर दृष्टि डालेंगे, तो दिन काफ़ी अच्छा और भाग्यशाली साबित हो सकता है। तीसरा भाव पराक्रम का स्थान कहलाता है, तो इस समय में आप पराक्रमी रहोगे। जी हाँ, जो भी काम हाथ में लोगे उसे आप अच्छे से निभाओगे। इस समय में लगभग हर क्षेत्र में आपको कामयाबी मिलेगी। सुबह से ही आप प्रसन्न रहोगे, फ्रेश रहोगे, पॉजिटिव सोच के साथ जीवन में आगे बढ़ोगे। व्यापारियों के लिए भी ये समय काफी अच्छा रहेगा। व्यापारी इस दिन खुलकर निवेश कर सकते हैं। ये समय आपके लिए तरक्की लेकर आया है, तो अच्छे समय का अच्छा लाभ जरूर उठाएं। इस समय में आपकी धार्मिक चीज़ों की ओर रुचि बढ़ती दिखाई देगी। आप धार्मिक रहोगे। इस समय में धार्मिक यात्राएं भी हो सकती है और घर में कोई धार्मिक कार्य भी संपन्न हो सकता है। दोस्तों, इस समय में कुछ लोग आपसे मदद भी मांगने आ सकते हैं, उन्हें सही राह जरूर दिखाएं। इस समय में आपकी बोली में मिठास रहेगी, लोगों को प्रभावित करने में आप कामयाब रहोगे। अगर आप राजनीति में हैं तो आपकी तरक्की काफी तेजी से हो सकती है। आप इस वक्त एक अच्छे वक्ता के रूप में नजर आ रहे हो। अगर कोई सरकारी काम करना है तो कर लीजिए, काम सफल होगा, समय बिल्कुल सही है। किसी नई चीज़ की खरीदारी करनी है, कोई बड़ी खरीदारी करनी है या कोई नया काम शुरू करना है, नया बिजनेस शुरू करना है, तो इस समय में काफ़ी सुंदर योग बन रहा है। इस समय का फायदा जरूर उठाए। किसी भी चीज़ की नई शुरुआत इस दिन आप कर सकते हो। इस समय में आपका पराक्रम बढ़ेगा, मान बढ़ेगा, प्रतिष्ठा बढ़ेगी। खेल कूद से संबंधित क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए समय काफ़ी अच्छा है और डिफेंस सेक्टर में काम करने वाले लोगों के लिए भी समय बहुत ही बढ़िया रहेगा। प्रमोशन या नया जॉब पाने के लिए भी समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। अगर इस तरह का कोई काम आपको करना है तो प्रयास ज़रूर करें, आप सफल हो सकते हैं। इस समय में यात्रा के भी अच्छे योग बन रहे हैं। अपने बिजनेस या जॉब से संबंधित यात्रा भी इस समय में आपको करनी पड़ सकती है। यात्राएं शुभ रहेगी, सफल रहेगी। विदेश यात्रा के योग भी इस समय में बन रहे हैं। विदेश से धन कमाने के मौके भी मिल सकते हैं। इस दिन आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी और आप शांत व आनंदी जीवन का अनुभव करेंगे। तो देखें तो लगभग हर क्षेत्र में कामयाबी व सफलता इस दिन आपको मिलती दिखाई दे रही है। नौकरी करने वालों के लिए और व्यापारियों के लिए समय हर प्रकार से शुभ साबित होगा। अगर स्टूडेंट्स की बात करते हैं तो स्टूडेंट्स को छोटी मोटी बाहरी रुकावटें आ सकती है।
इससे पढ़ाई थोड़ी डिस्टर्ब हो सकती है, जैसे अचानक से मेहमान घर आ सकते हैं, अचानक आपको कोई नया काम करना पड़ सकता है, लेकिन समय काफ़ी अच्छा है। अंत में आपकी पढ़ाई मन मुताबिक पूरी ज़रूर होगी। अगर पर्सनल लाइफ की बात करते हैं, लव लाइफ की बात करते हैं, तो लव लाइफ के लिए भी ये समय बेहतरीन है। कोई ऐसा रिश्ता आपके जीवन में बन सकता है जो आपने सोचा तक नहीं होगा। जी हाँ, जीवन के हर पल का पूरा आनंद उठाने की कोशिश जरूर करें और आपके और आपके अपनों के जीवन को खुशियों से भर दें। इस दिन आपका स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा, आपका स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक रहेगा, स्वस्थ और मस्त रहोगे। इस समय में हरे रंग का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और 5 अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। आइए अब जानते हैं अगले दिन का राशिफल। तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं। दोस्तों, इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पराक्रम स्थान से गोचर करेंगे, यानी चंद्रमा थर्ड हाउस में रहेंगे, जो आपके पराक्रम में बढ़ोतरी करने वाला है। जी हाँ, इस समय में आप स्वस्थ रहोगे और मस्त रहोगे, बीमारियों से आप दूर ही रहोगे। इस समय में आपकी शरीर की ऊर्जा भी बहुत ज्यादा रहेगी और आपकी काम करने की गति भी बढ़ेगी। इस समय में उन लोगों को सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है जो अपना व्यापार छोटी-छोटी यात्राओं से करते हैं, यानी उन्हें व्यापार करने के लिए छोटी-छोटी यात्राएं करनी पड़ती है। इस समय में यात्राएं होने के योग बन रहे हैं, खास करके छोटी यात्राएं आपको लाभकारी सिद्ध होगी। दोस्तों, इस दिन भाग्य का साथ भी आपको जरूर मिलेगा। जी हाँ, भाग्य इस समय में आपके साथ रहेगा। चंद्रमा इस दिन नवम भाव को देख रहे हैं। चंद्रमा की नवम भाव पर दृष्टि होने से दिन आपके लिए भाग्यशाली रहने वाला है, लेकिन चंद्रमा पराक्रम क्षेत्र में गोचर कर रहे हैं, उस वजह से आपको लगन से काम करना पड़ेगा और मेहनत भी काफी करनी पड़ सकती है। व्यापारियों को इस समय में निवेश करने से लाभ होने वाला है। व्यापारियों के लिए निवेश करने के लिए ये समय बहुत बढ़िया रहेगा, निवेश कर सकते हैं। इस समय में निवेश करने से अच्छा लाभ होने की संभावना रहेगी। इस समय में आप धार्मिक वृत्ति के नजर आओगे। धर्म कर्म के काम में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपके घर में भी कोई धार्मिक कार्य संपन्न होने की संभावना है। अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, विदेश जाने का सोच रहे हैं, तो ये समय आपके लिए शुभ रहेगा। विदेश जाने की प्लानिंग इस समय में आप कर पाओगे। इस समय में अगर आपके छोटे भाई बहन हैं तो उनके साथ आपके रिश्ते और अच्छे बनेंगे। जी हाँ, उनके साथ कोई अनबन थी तो वो तो पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी और आपके रिश्ते और अच्छे बनेंगे। एक दूसरे के प्रति प्यार बढ़ेगा। भाई बहन एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे, एक दूसरे के प्रति प्यार बढ़ेगा। अगर कोई पुरानी अनबन थी तो वो समाप्त हो जाएगी। अगर स्टूडेंट्स की बात करते हैं, विद्यार्थियों की बात करते हैं, तो इस समय में स्टूडेंट्स को इस दिन खास ध्यान रखना होगा। इस समय में आप भाग्य के भरोसे बिल्कुल भी ना बैठे। जी हाँ, भाग्य के भरोसे बैठने से कुछ नहीं मिलने वाला। इस समय में स्टूडेंट्स जितना अधिक परिश्रम करेंगे उतने अच्छे रिजल्ट्स ला पाएंगे। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा स्टूडेंट्स के लिए समय वैसे वैसे अच्छा होता जाएगा।
स्टूडेंट्स को इस समय में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं करना चाहिए। जिस तरह से सारी चीजें चल रही है उसी तरह से चले तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अगर पर्सनल लाइफ की बात करते हैं, लव लाइफ की बात करते हैं, तो ये समय लव लाइफ के लिए भी बेहतरीन है। घूमने फिरने के लिए, लाइफ को एंजॉय करने के लिए समय का अच्छा उपयोग करें। इस समय में नए रिश्ते बन सकते हैं और पहले से बने हुए रिश्ते और मजबूत बनेंगे। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें भी अच्छे रिश्ते आने की इस समय में संभावना रहेगी। समय का अच्छा उपयोग जरूर करें। इस दिन हरे रंग का इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। आइए अब जानते हैं अगले दिन का राशिफल। इस दिन चंद्रमा की पोजीशन ठीक नहीं रहेगी। चंद्रमा इस दिन फोर्थ हाउस में रहेंगे। इससे आप इस दिन मानसिक तौर पर काफी डिस्टर्ब रहोगे। मानसिक तौर पर डिस्टर्ब रहने के कारण आपके अच्छे भले काम किसी गलत डिसीजन से बिगड़ सकते हैं। इसलिए इस दिन आपको महत्वपूर्ण निर्णय लेने से बचना चाहिए और कहीं निवेश करना है तो जोखिम नहीं उठानी चाहिए। इस दिन ग्रह नक्षत्र उतने बुरे भी नहीं है, लेकिन मानसिक परेशानियां गलतियां करवा सकती है। आज आपका व्यापार अच्छा चलेगा, मुनाफा भी अच्छा ही होगा। आपके व्यापार में आप मेहनत करोगे और उसके मुताबिक आपको फल भी मिलेंगे। इस दिन आप शॉपिंग कर सकते हैं, बड़ी खरीदारी भी कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के लिए समय अच्छा है। अगर नौकरी पेशा लोगों की बात करें तो नौकरी पेशा लोगों के लिए भी समय अच्छा रहेगा। आपके बॉस और आपके सहयोगी आपसे खुश रहेंगे, आपका सहयोग भी करेंगे, लेकिन फिर भी वाद विवाद होने की संभावना बनी हुई है। इस दिन आपको अपने काम के क्षेत्र में कर्म ज्यादा करना होगा। आपकी आर्थिक स्थिति इस समय में मजबूत रहेगी। इस समय में जो लोग अपनी जन्मभूमि से दूर है उन्हें अच्छे लाभ मिलेंगे। अगर स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स आज थोड़े डिस्टर्ब रह सकते हैं, पढ़ाई में मन न लगने की शिकायत रह सकती है। दोस्तों, इस समय में अगर मैरिड लाइफ की बात करते हैं तो मैरिड लाइफ बढ़िया रहेगी। एक दूसरे के बीच प्यार बढ़ेगा, अच्छा तालमेल रहेगा, घर में खुशनुमा माहौल रहेगा, दिन काफी अच्छा जाएगा। अगर पर्सनल लाइफ की बात करें, लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ के लिए भी दिन बहुत अच्छा रहेगा। आज के दिन आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, शारीरिक तौर पर बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन मानसिक तौर पर कमजोर हो सकता है। आज के दिन के लिए सफेद रंग का इस्तेमाल करना आपको बहुत अच्छा रहेगा और दो नंबर इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, लेकिन कभी-कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशिफल को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा।